Hello everyone and welcome back to my channel Learner's Hub. तो अब गाइस आज जो हम लोग पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है The Love Song of J. Alfred Prufrock, जिससे कि एक American born British poet T. S. Eliot के द्वारा लिखा गया है। तो अब देखिए, हमेशा की तरह मैं इस पर्टिकुलर वीडियो को भी डायरेक्टली शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स या बातें बता देना चाहता हूँ, ताकि आगे चलकर आप लोगों को बिल्कुल भी कन्फ्यूजन ना हो और ये पोएम आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। सो नाउ इस टॉपिक का सबसे पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट तो ये है कि इस पोएम को इसे ईयर 1910 से लेकर इसे ईयर 1911 के बीच लिखा गया, यानी जब T. S. Eliot खुद वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक स्टूडेंट थे और वो वहाँ पर अपने एमए के कोर्स को कंप्लीट कर रहे थे अपने अर्ली ट्वेंटीज़ के दौरान, तो उस समय उन्होंने इसे लिखा था। बट फिर ईयर 1915 में जाकर इसे एक मंथली पोइट्री जर्नल जिसका नाम poetry a magazine of verse था, तो उसमें इसे पहली बार पब्लिश किया गया। बट फिर कुछ और समय बीतने के बाद यानी ईयर 1917 में इसे T. S. Eliot के ही सबसे पहले जो उनका पोएटिक कलेक्शन था जिसका नाम प्रूफॉक एंड अदर ऑब्जर्वेशंस था, तो उसमें भी इसे ऐड करके पब्लिश किया गया और वहाँ पर भी हमें ये देखने को मिल जाता है। फिर इस टॉपिक का दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि ये पोएम एक्चुअली एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है जिसमें कि इस पोएम को एक स्पीच के फॉर्मेट में लिखा गया है और इसके साथ ही इस पोएम का जो स्पीकर है यानी प्रूफॉक नाम का जो व्यक्ति जो इस पोएम का स्पीकर है, तो वो हमें अपने सिचुएशन के बारे में भी बताता है और इसके साथ ही वो अनइंटेंशनली वो हमें अपने कैरेक्टर के बारे में भी रिवील करता है। बट यहाँ पर इस पोएम में एक ट्विस्ट ये है कि ये पोएम कोई नॉर्मल या ट्रेडिशनल ड्रामेटिक मोनोलॉग नहीं है, बल्कि इस पोएम को स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस नाम की जो नैरेटिव टेक्निक है या इनर मोनोलॉग है, तो इसे उसके फॉर्मेट में लिखा गया है। और अगर आप लोगों को ये नहीं पता कि स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस क्या होता है, तो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस बेसिकली एक ऐसी नैरेटिव टेक्निक होती है जिसमें कि राइटर हमें अपने एक कैरेक्टर के दिमाग के फ्लो ऑफ थॉट्स को दिखाने की कोशिश करता है। यानी कभी तो उसके कैरेक्टर का मन अपने पास्ट के लाइफ के बारे में कुछ सोच रहा होता है और कभी उसका मन फ्यूचर के थॉट्स में फ्लो हो रहा होता है। और अगर आपको इस स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस के बारे में और डिटेल में जानना है तो आप उसे ऊपर आई बटन पर टैप करके भी देख सकते हैं। फिर इस टॉपिक का थर्ड इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि इस पोएम का जो टाइटल है ना, The Love Song of J. Alfred Prufrock, तो देखिए यहाँ पर इस पोएम में लव सॉन्ग जैसा कुछ भी नहीं है, बल्कि ये पोएम प्रूफॉक नाम के एक इमेजिनरी व्यक्ति के ऊपर बेस्ड है जिसकी उम्र लगभग अभी 40 साल की होगी और जिसके सर के जो बाल हैं तो वो भी अब झड़ गए हैं। तो अब इस मिडिल एज में आकर वो व्यक्ति ये डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं कि आखिर वो अपने बिलवेड को इस उम्र में कैसे प्रपोज करे और कहाँ से वो इसकी शुरुआत करे।
यानी ये पोएम ट्वेंटी सेंचुरी का या हमारे इस मॉडर्न सिविलाइजेशन के जो ड्रॉबैक्स हैं, जैसे कि lack of confidence, loneliness, aimlessness, indecisiveness और डिसइल्यूशनमेंट के थीम से डील करता है। और अब फाइनली इस टॉपिक का लास्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि इस पूरे कंप्लीट पोएम को इसे 19 स्टैंजाज में लिखा गया है और प्लस इस पोएम की स्टार्टिंग में भी, यानी इसके फर्स्ट स्टैंजा के शुरू होने से भी पहले इसमें एक एपिग्राफ को या एक बोरोड कोटेशन को भी ऐड किया गया है। तो चलिए अब ये तो हो गया इस पोएम से रिलेटेड काफ़ी डिटेल इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा पोएम है The Love Song of J. Alfred Prufrock, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो अब देखिए इसके फर्स्ट स्टैंजा से भी पहले T. S. Eliot ने यहाँ पर इस पोएम में उन्होंने एक एपिग्राफ को या एक बोरोड कोटेशन को भी ऐड किया है, जिससे कि उन्होंने डांते नाम के एक इटालियन पोएट की पोएम से, जिसका नाम इन्फर्नो था, तो वहाँ से उन्होंने इसे बोरो किया है। तो अब वैसे तो इस एपिग्राफ को या इस लिटरेरी कोटेशन को इटालियन लैंग्वेज में लिखा गया है, बट अगर इस कोटेशन को हम नॉर्मल लैंग्वेज में समझने की कोशिश करें तो दांते जो पोएट हैं तो वो अपने पोएम इन्फर्नो में ये कहते हैं कि वो जब हेल के लिए या वो जब नर्क के अंदर वो एक गाइडेड टूर पर गए होते हैं एक दूसरे व्यक्ति के सुपरविजन में, तो वहाँ पर उनकी मुलाकात ग्वीडो दी मोंटीफेल्ट्रो नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो कि हेल में या नर्क में वो काफ़ी बुरी तरीके से वहाँ पर सफ़र कर रहा होता है। तो दांते उससे फिर ये पूछते हैं कि आखिर तुम्हारी स्टोरी क्या है और तुम किस वजह से यहाँ पर इतना सफ़र कर रहे हो। तो ग्वीडो दी मोंटीफेल्ट्रो दांते से ये कहता है कि अगर तुम यहाँ इस हेल से वापस धरती पर जा सकते या जा पाते तो मैं तुम्हें अपनी लाइफ के बारे में और अपने पाप कर्मों के बारे में कुछ भी नहीं बताता, क्योंकि उस सिचुएशन में तुम वापस धरती पर जाकर मेरा जितना भी जो रेप्यूटेशन है और मेरा जितना भी जो रिस्पेक्ट है वहाँ पर, तुम वहाँ वापस जाकर उसे ख़राब कर देते। बट हालांकि तुम अभी यहाँ इस हेल में या नर्क में हो, और जैसा कि मुझे पता है कि एक बार जो व्यक्ति यहाँ हेल में आ जाता है वो वापस धरती पर नहीं जा सकता, तो इसीलिए मैं अब बिना किसी डर के मैं तुम्हें अपने लाइफ के सारे सीक्रेट्स के बारे में और अपने पाप कर्मों के बारे में बताने के लिए तैयार हूँ, जिसकी वजह से मैं यहाँ पर इतना सफ़र कर रहा हूँ। तो देखिए अब आप लोगों के मन में ये सवाल भी ज़रूर आया होगा कि आखिर इस कोटेशन का या इस एपिग्राफ का इस पोएम के साथ क्या रिलेशन है। तो देखिए जिस तरह से ग्वीडो दी मोंटीफेल्ट्रो हेल में सफ़र कर रहा होता है और वो अपने पाप कर्मों के बारे में वो किसी भी धरतीवासी को नहीं बताना चाहता, तो ठीक उसी तरह से प्रूफॉक नाम का जो व्यक्ति है इस पोएम में, तो वो इस मॉडर्न सोसाइटी को, उसके एंजाइटी को, उसके आइसोलेशन को और इस मॉडर्न सोसाइटी के इनडिसाइसिव नेचर को वो सफ़र कर रहा होता है।
और प्रूफॉक अपनी लाइफ की ये स्टोरी या ये लव सॉन्ग वो ऐसे लोगों को नहीं बताना चाहता जो कि दूसरे लोगों के पास जाकर इस स्टोरी को शेयर कर सके। तो चलिए अब ये तो हो गया इसका एपिग्राफ पोर्शन और अब हम चलते हैं इसके फर्स्ट स्टैंजा की ओर। तो इसके फर्स्ट स्टैंजा की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि Let us go then, you and I, when the evening is spread out against the sky like a patient etherized upon a table. Let us go through certain half-deserted streets, the muttering retreats of restless night in one-night cheap hotels and sawdust restaurants with oyster shells. Street that follows like a tedious argument of insidious intent to lead you to an overwhelming question. Oh, do not ask, what is it? Let us go and make our visit. तो इन लाइंस में यू का मतलब है हम ऑडियंस, यानी जिससे कि प्रूफॉर्क अभी बात कर रहे हैं, और आई का मतलब है खुद प्रूफॉर्क। फिर इथराइज का मतलब है कोई ऐसे पेशेंट जिसे कि एनेस्थीसिया देकर टेबल पर लिटा दिया गया हो और वो अभी बिल्कुल शांत हो। फिर हाफ डेजर्टेड स्ट्रीट्स का मतलब है थोड़ा खाली खाली टाइप का रास्ता जहाँ पर ज़्यादा लोग ना हो और जैसा कि हमें शाम के समय या रात को देखने को मिल जाता है। फिर मटरिंग रिट्रीट का मतलब है ऐसे लोग जो कि सस्ते होटल्स में रुके हुए होते हैं और वापस घर जाते वक्त वो खुद में ही कुछ ना कुछ बड़बड़ा रहे होते हैं आउट ऑफ डिस्कम्फर्ट। फिर सॉडस्ट रेस्टोरेंट्स का मतलब है ऐसे रेस्टोरेंट्स जो कि काफ़ी गंदे से और अनप्लीजिंग टाइप के होते हैं और जिसके फर्श पर लकड़ी के जो पाउडर होते हैं वो भी गिरे होते हैं। फिर ऑयस्टर शेल्स का मतलब है एक ऐसे टाइप के पानी में पाया जाने वाला जानवर जिसे कि खाया जाता है और उसके ऊपर के शेल को या उसके ऊपर के खोल को फेंक दिया जाता है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। और lastly tedious argument of insidious intent का मतलब है कोई ऐसे टाइप का आर्गुमेंट या कोई ऐसे टाइप का बहस जो कि काफ़ी गोल गोल घुमावदार हो और वैसे आर्गुमेंट बेसिकली किसी को बेवकूफ़ बनाकर या उसे कंफ्यूज करके धोखा देने के लिए किए जाते हैं। तो अब देखिए इस फर्स्ट स्टैंजा में जे अल्फ्रेड प्रूफॉक नाम के एक मिडिल एजेड व्यक्ति जिनका कि जो सर का बाल है तो वो भी थोड़ा झड़ गया है, तो ये प्रूफॉक नाम के व्यक्ति हम ऑडियंस को वो अपने साथ शाम के समय एक इवनिंग वॉक पर आने के लिए इनवाइट करते हैं। ठीक उसी तरह से जिस तरह से एक यंग लवर अपनी बिलवेड को वो अपने साथ वॉक पर आने के लिए इनवाइट करता है। फिर इसके आगे के लाइंस में प्रूफॉक हमें उस शाम के समय के एक एटमॉस्फेयर के बारे में बताते हैं, जिसमें कि वो ये कहते हैं कि वो जो शाम का समय है या इवनिंग का जो टाइम है, तो वो समय ऐसा लग रहा था कि शाम के बादल आकाश में पूरी तरह से फैल गए हो या बिखर गए हो और पूरा जो एटमॉस्फेयर था वो उस समय बहुत ही ज़्यादा शांत हो गया था। ठीक उसी तरह से जिस तरह से एक पेशेंट को जब एनेस्थीसिया देकर टेबल पे लिटा दिया जाता है और वो पूरी तरह से टेबल पर फैल कर आराम से लेट जाता है और वो शांत हो जाता है, तो वैसे ही यहाँ पर शाम के एटमॉस्फेयर को और एक एनेस्थीसिया दिए गए पेशेंट को आपस में कंपेयर किया गया है।
फिर इसके आगे के लाइंस में प्रूफॉक हमें न्यू इंग्लैंड के ऐसे ऐसे गलियों से लेकर जाते हैं जो कि काफ़ी खाली खाली सा और सुन सन्नाटे टाइप का होता है, और उन गलियों के आसपास कुछ ऐसे एक रात के रुकने के लिए जो सस्ते होटल्स होते हैं या जो चीप होटल्स होते हैं तो वो भी वहाँ पर मौजूद होते हैं, जिसमें कि जो लोग होते हैं वो रात को उन होटल्स में वो ठीक से सो नहीं पाते हैं और जिसका रिजल्ट ये होता है कि वो काफ़ी रेस्टलेस फील करते हैं और घर वापस लौटते वक्त वो अपने आप में ही वो कुछ बड़बड़ा रहे होते हैं या वो अपना डिस्कम्फर्ट शो करने की कोशिश कर रहे होते हैं। और इसके अलावा उन सुनसान गलियों में कुछ ऐसे रेस्टोरेंट्स भी मौजूद होते हैं जो कि काफ़ी डर्टी और अनप्लीजेंट से होते हैं, क्योंकि उन रेस्टोरेंट्स के फर्श पर जो लकड़ी के जो पाउडर होते हैं वो भी गिरे होते हैं और प्लस वहाँ के टेबल्स पर जो खाली ऑयस्टर शेल्स होते हैं तो वो भी वहाँ पर बिखरे पड़े होते हैं, जिन्हें कि कोई भी वहाँ पर साफ करने वाला भी नहीं होता है। और इन सब के अलावा वो जो रास्ते हैं या वो जो गलियाँ हैं जहाँ से होते हुए प्रूफॉक हमें अपने साथ लेकर जा रहे होते हैं, तो वो गलियाँ किसी टीडियस आर्गुमेंट की तरह हैं जो कि काफ़ी कंफ्यूज कर देने वाली, टायरिंग सी और ट्रिकी टाइप की हैं, जो कि हमें अपने साथ गोल गोल घुमाकर वो हमें शहर के किसी ऐसे अनरेप्यूटेबल या अनप्लीजेंट एरिया की तरफ आगे पुश कर रहे होते हैं या लेकर जा रहे थे। तो अब देखिए, इन सभी चीज़ों को रास्ते में देखने के बाद हमारे मन में ये सवाल आता है कि आखिर ये वॉक का मतलब क्या है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है और आखिर ये वॉक हमें लेकर कहाँ जाएगा। बट उससे पहले ही कि जैसे ही हम प्रूफॉक से पूछें इन सब चीज़ों के बारे में, उससे पहले ही प्रूफॉक हमसे ये कहते हैं कि अभी कुछ भी मत पूछना कि वो क्या चीज़ है, तुम बस अभी मेरे साथ चलो, हमें एक जगह पर विजिट करना है। तो इस चीज़ से ही हमें समझ में आ जाता है कि प्रूफॉक किसी लेडी को प्रपोज करने के लिए वो कहीं पर जा रहे हैं, बट यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है वो इस चीज़ को अवॉइड करते हैं और इसे पोस्टपोन कर देते हैं अंटिल हम उस जगह पर पहुँच ना जाएं। जिसके बाद इसके सेकेंड स्टैंजा में प्रूफॉक फिर हमें एक ऐसे जगह पर लेकर जाते हैं जहाँ पर एक रूम में बहुत सी हाई क्लास लेडीज़ अंदर आ जा रही होती हैं और वो आपस में वो माइकल एंजेलो नाम के एक सिक्सटीन सेंचुरी के काफ़ी फेमस इटालियन पेंटर के बारे में बात कर रही होती हैं। और इवन दो प्रैक्टिकली तो उन्हें फाइन आर्ट्स के बारे में उन लेडीज़ को कुछ भी नॉलेज तो नहीं होता है, बट फिर भी वो उस समय का एक फैशन था इस तरह के टॉपिक्स के ऊपर बात करना। फिर इसके थर्ड स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, The yellow fog that rubbed its back upon the window panes, the yellow smoke that rubbed its muzzle on the window panes, licked its tongue into the corner of the evening, lingered upon the pools that stand in the drains, let fall upon its back the soot that falls from the chimney, slipped by the terrace, made a sudden leap, and seeing that it was a soft October night, curled once about the house and fell asleep.
तो इन लाइंस में येलो फॉग का मतलब है जो पीले रंग का जो कोहरा होता है, जो कि शहर के धूल धुएँ और बाकी चीज़ों के साथ मिक्स होकर बना होता है, वो जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। फिर विंडो पेन्स का मतलब है कांच का या शीशे वाली जो खिड़कियाँ होती हैं वो। फिर मज़ल का मतलब है किसी भी जानवर का, जैसे कि कैट का या बिल्ली का जो माउथ या फेस वाला एरिया होता है, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, उसे मज़ल कहा जाता है। फिर लिंगर का मतलब है किसी चीज़ के ऊपर लंबे समय तक रुके रहना या ठहरे रहना। फिर सूट का मतलब है जो चिमनी के अंदर से जो धुआँ निकलता है ना, तो उस स्मोक के साथ या उस धुएँ के साथ कुछ ब्लैक कलर की पाउडरी पार्टिकल्स भी निकलते हैं, जिन्हें कि सूट कहा जाता है। फिर लीप का मतलब है टू जंप यानी कूदना, और सॉफ्ट अक्टूबर नाइट का मतलब है ऑटम सीजन का समय। तो अब देखिए इस थर्ड स्टांजा में हमें मेनली दो चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, जिसमें से पहला तो हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन और मॉडर्न सिविलाइजेशन के जो इफेक्ट्स हैं वो देखने को मिलते हैं, और दूसरा यहाँ पर ये चीज़ है कि यहाँ पर नेचर के जो इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि फॉग है या जो कोहरा है, तो उसे भी यहाँ पर कैट लाइक क्वालिटीज़ प्रोवाइड किए गए हैं, यानी यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन का यूज़ किया गया है। तो इस थर्ड स्टैंजा में हमें ये देखने को मिलता है कि पहले तो जे Alfred Prufrock एक सोशल गैदरिंग में जा पहुँचते हैं, जहाँ पर उन्हें बहुत सी महिलाएँ दिखती हैं जो कि एक रूम में वो बार-बार अंदर बाहर कर रही होती हैं। बट जे Alfred Prufrock फिर खिड़की के बाहर देखने लगते हैं और वहाँ पर उन्हें ये दिखता है कि वो जो येलो कलर का फॉग है या जो कोहरा है, तो वो किसी बिल्ली की तरह वो खिड़की के शीशे पर वो अपने बैक को या वो अपने पीठ को उस पर रब कर रहा है, यानी वो खिड़की का जो शीशा है तो वो फॉग से ढक गया है। फिर जे अल्फ्रेड आगे ये कहते हैं कि वो येलो जो फॉग है तो वो किसी कैट की तरह वो अपने फेस को भी वो उसी खिड़की के शीशे में रब कर रहा है, जैसा कि अक्सर हमें बिल्लियाँ जो हैं वो ऐसा करती हुई दिख जाती हैं। और इसके अलावा वो येलो फॉग वो शाम के समय वो शहर के हर कोने में जाकर फैल गया है और वो सभी चीज़ों को वो टच कर रहा है या वो लिक कर रहा है, जस्ट लाइक अ कैट। फिर इसके आगे के लाइंस में प्रूफॉक ये भी कहते हैं कि वो येलो फॉग शहर के ड्रेन्स में या जो सभी जो नाले हैं तो वो उन नाले के ऊपर जो जमे हुए पानी है तो वो उनके ऊपर भी मौजूद है, यानी वो फॉग शहर के सभी नालों के ऊपर जो जमे हुए पानी है तो वो उनके ऊपर भी फ्लोट कर रहे हैं, वो वहाँ पर भी मौजूद हैं। और प्लस वो चिमनी के अंदर से जो धुआँ निकल रहा है और उसके अंदर से जो ब्लैक पाउडरी टाइप का जो पार्टिकल्स निकल रहे हैं, तो वो येलो फॉग उन पार्टिकल्स के साथ मिक्स होकर भी वो किसी टेरेस से नीचे की ओर गिर रहे हैं या सेटल हो रहे हैं। बट सडनली फिर वो फॉग किसी कैट की तरह फिर से जंप करते हुए वो किसी खिड़की से ये देखता है कि अब रात का समय हो रहा है और ऑटम का सीज़न भी है, इसीलिए वो फिर शहर के चारों तरफ जाकर वो घर-घर में फैल जाता है और फाइनली फिर थक हार कर वो किसी कैट की तरह, जिस तरह से एक बिल्ली थोड़ा सा कर्व शेप में या बेंड होकर वो सो जाती है, तो वो फॉग भी फिर सेटल हो जाता है या सो जाता है। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, And indeed, there will be time for the yellow smoke that slides along the streets, rubbing its back upon the window panes. There will be time, there will be time to prepare a face to meet the faces that you meet. There will be time to murder and create, and time for all the works and days of hands that lift and drop a question on your plate. Time for you and time for me, and time yet for a hundred indecisions and for a hundred visions and revisions before the taking of a toast and tea. तो अब देखिए इस फोर्थ स्टैंजा में प्रूफॉक पहले तो हमसे ये कहते हैं कि उस येलो फॉग के पास अभी इतना टाइम है कि वो आराम से उन सड़कों पर और गलियों पर वो आराम से स्लाइड कर सकता है या वहाँ पर घूम सकता है, और उसके पास इतना समय है कि वो उन खिड़की के शीशों पर वो किसी बिल्ली की तरह वो अपने बैक को रब कर सकता है या अपने पीठ को उस पर रगड़ सकता है। तो उस चीज़ के बारे में बात करना एक वेस्ट ऑफ टाइम है क्योंकि उस फॉग के पास अभी बहुत समय है। बट फिर अचानक से प्रूफॉक का माइंड थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है और वो फिर ये कहने लगते हैं कि उन्हें अपने बिलवेड से मिलने का और उसे प्रपोज करने का कोई जल्दी भी नहीं है क्योंकि उनके पास भी बहुत टाइम है। उनके पास इतना टाइम है कि वो आराम से वो अपने आप को पहले तैयार कर सकते हैं फ्यूचर में लोगों से मिलने के लिए। इतना टाइम कि उस दौरान किसी का मर्डर भी किया जा सकता है और कोई मास्टरपीस भी क्रिएट किया जा सकता है। फिर प्रूफॉक इसी चीज़ को दोबारा रिपीट करते हुए कि उनके पास इतना टाइम है कि वो सारा दिन भर का जो उनका काम है वो उसे भी ख़त्म कर सकते हैं और प्लस वो उन सभी क्वेश्चंस को या सवालों को जो कि उनके प्लेट पर पड़ा हुआ है वो उसके भी जवाब दे सकते हैं। यानी प्रूफॉक को अपनी बिलवेड से चाय पर मिलने का और उसे अपने दिल की बात बताने का कोई जल्दी नहीं है क्योंकि उनके पास अभी इतना टाइम है कि पहले वो आराम से वो सैकड़ों ऐसी चीज़ों पर सोच सकते हैं, डिसीजन ले सकते हैं और उस पर रिवीजन भी कर सकते हैं। तो इन दोनों के पास ही अभी काफ़ी टाइम है। और अब एक बार और प्रूफॉक फिर से यहाँ पर वो सेकेंड स्टैंजा को दोबारा से रिपीट करते हुए वो ये कहते हैं कि उस रूम में जहाँ पर वो बैठे हुए हैं तो वहाँ पर वो औरतें आ जा रही हैं और वो माइकल एंजेलो जो फेमस सिक्सटीन सेंचुरी के इटालियन पेंटर थे तो वो उसके बारे में बात कर रही हैं। तो ये पूरा फोर्थ स्टैंजा हमें उनके इनडिसाइसिवनेस और उनके कावर्डली नेचर को दिखाता है, जिससे कि हमें ये पता चलता है कि कैसे वो एक छोटे से डिसीजन को लेने में वो इतना समय लगा रहे हैं। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, And indeed, there will be time to wonder, do I dare and do I dare? Time to turn back and descend the stair with a bald spot in the middle of my hair. They will say, how his hair is growing thin, my morning coat, my collar mounting firmly to the chin, my necktie rich and modest but asserted by a simple pin. They will say, but how his arms and legs are thin, do I dare disturb the universe? In a minute there is a time for decisions and revisions which a minute will reverse. तो यहाँ पर डिस्टर्ब द यूनिवर्स का मतलब है अपनी बिलवेड को प्रपोज करने का रिस्क लेना, तो उसे ही यहाँ पर डिस्टर्ब द यूनिवर्स कहा गया है। तो अब देखिए इस सिक्स्थ स्टैंजा में प्रुफॉक फिर से ये कहते हैं कि हाँ सच में मेरे पास अभी काफ़ी समय है कि पहले मैं इस बारे में तो सोच लूँ कि क्या मेरे अंदर इतनी हिम्मत भी है या मेरे अंदर इतनी करेज भी है कि मैं अपने बिलवेड को जाकर प्रपोज कर सकूँ। बट फिर वो ये सोचते हैं कि शायद नहीं, मुझे अभी यहाँ से वापस चलना चाहिए और मुझे सीढ़ियों की तरफ से नीचे उतर जाना चाहिए। तो अब देखिए आप लोग भी ये सोच रहे होंगे कि आखिर इस प्रुफॉक का प्रॉब्लम क्या है और ये सीधे-सीधे जाकर अपने बिलवेड को ये जाकर बता क्यों नहीं देता कि ये उससे प्यार करता है। बट फिर इसके आगे के लाइंस में प्रुफॉक हमें अपने प्रॉब्लम के बारे में बताते हैं कि उसकी प्रॉब्लम क्या है। तो प्रुफॉक हमसे ये कहते हैं कि उनका जो सिर का बाल है तो वो काफ़ी पतला हो गया है या थिन हो चुका है और प्लस उनका सर बीच में से थोड़ा सा गंजा भी हो गया है। इसलिए वो ये सोच रहे हैं कि लोग जब इसे देखेंगे, उनके सर को देखेंगे तो वो क्या कहेंगे कि देखो उसके सर के बाल कितने पतले या थिन हो गए हैं। फिर प्रुफॉक आगे ये भी कहते हैं कि वैसे तो उन्होंने कपड़े काफ़ी अच्छे पहन रखे हैं जो कि ट्रेंडिंग फैशन में है, जैसे कि उन्होंने एक अच्छे से कोट को पहन रखा है, एक महंगी सी टाई को पहना हुआ है और प्लस उसमें उन्होंने एक सिंपल सा पिन भी लगाया हुआ है। बट वो फिर ये सोचते हैं कि लोग उनके कपड़ों पर इतना ध्यान नहीं देंगे, बल्कि वो ये सोचेंगे कि देखो उसके हाथ पैर कितने दुबले पतले से और मरियल से हैं। तो इन्हीं चीज़ों की वजह से प्रुफॉक इतने ज़्यादा डिस्टर्ब हैं, जिसकी वजह से वो इतना ज़्यादा इनसिक्योर फील कर रहे हैं और वो बार-बार यही सोच रहे हैं कि क्या उनके अंदर इतनी हिम्मत भी है या इतना करेज भी है कि वो अपने बिलवेड को जाकर डिस्टर्ब करने की रिस्क ले सके और उसे ये कहे कि वो उससे प्यार करते हैं। और वैसे तो एक मिनट भी काफ़ी होता है किसी चीज़ के ऊपर डिसीजन लेने के लिए, बट प्रुफॉक का यहाँ पर ये प्रॉब्लम है कि हर एक मिनट के बाद उनका जो मन है, जो डिसीजन है, वो हमेशा बदलता रहता है। यानी उनका मन फर्मली एक जगह पर रह नहीं पाता और वो हर एक मिनट पे बदलता रहता है। फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट ये लिखते हैं, For I have known them already, known them all, have known the evening, morning, afternoons. I have measured out my life with coffee spoons. I know the voices dying with a dying fall beneath the music from a farther room. So how should I presume?
तो अब देखिए इस सेवेंथ स्टैंजा में प्रुफॉक हमसे ये कहते हैं कि वहाँ पर मौजूद जो लेडीज़ हैं तो वो ऑलरेडी उन्हें जानते हैं। फिर वो आगे ये भी कहते हैं कि उन्होंने उस जगह के मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग को भी एक्सपीरियंस किया है, वो उसे भी अच्छे से जानते हैं। और इसके अलावा वो ये भी कहते हैं कि उन्होंने अपनी लाइफ को कॉफ़ी स्पून्स के द्वारा मेजर करके रखा है, यानी वो दिन में कितनी बार कॉफ़ी पीते हैं तो उससे उन्होंने अपनी लाइफ को मेजर करके या याद करके रखा है, जिससे कि हमें ये समझ में आता है कि उनकी लाइफ कितनी लोनली या सॉलिटरी टाइप की है। और फाइनली इस सेवन स्टांजा के आखिरी तीन लाइनों में प्रुफॉक हमसे ये भी कहते हैं कि मैं उन दूर के कमरों से आ रहे आवाज़ों को भी पहचानता हूँ जो कि हल्की हल्की म्यूज़िक के साथ मिक्स होकर आ रही है। बट मेरी प्रॉब्लम यहाँ पर ये है कि मैं आखिर कैसे हिम्मत जुटाऊँ और अपने बिलवेड को जाकर ये कहूँ कि मैं उससे प्यार करता हूँ। फिर इसके एट्थ स्टांजा में पोएट ये लिखते हैं, And I have known the eyes already, known them all, the eyes that fix you in a formulated phrase, and when I am formulated, sprawling on a pin, when I am pinned and wriggling on the wall, then how should I begin to spit out all the butt end of my days and ways, and how should I presume? तो इन लाइंस में फॉर्मुलेटेड फ्रेज का मतलब है कोई ऐसा फ्रेज जो कि लोग अक्सर यूज़ करते हैं किसी को ताना देते वक्त या किसी का मजाक उड़ाते वक्त। फिर स्प्रॉलिंग ऑन अ पिन का मतलब है कि जिस तरह से एक इंसेक्ट को या एक कीड़े को पूरी तरह से फैलाकर उसे पिन कर दिया जाता है जब डॉक्टर या साइंटिस्ट उसे ऑब्जर्व करते हैं, तो ठीक उसी तरह से प्रुफॉक को भी वैसा ही कुछ फील होता है जब लोग उसे घूरा करते हैं। फिर रिगलिंग ऑन द वॉल का मतलब है turning, twisting and struggling on the wall, यानी दीवार पर कीड़े की तरह संघर्ष करना। और lastly butt end of my days का मतलब है किसी के ज़िंदगी का जो थोड़ा सा समय बचा होता है, जैसे कि सिगरेट का जो ऑरेंज पार्ट या थोड़ा सा पार्ट बचा होता है वैसा। तो अब देखिए इस एट्थ स्टैंजा में प्रुफॉक हमसे ये कहते हैं कि मैं उन सभी लोगों के निगाहों को या उनकी नज़रों को भी अच्छी तरीके से जानता हूँ कि कैसे वो लोग मुझे घूरते हैं और एक अजीब सा लुक देते हैं, और इसके साथ ही वो लोग मुझे घूरते वक्त आपस में कुछ कहते हैं या मेरा मजाक भी उड़ाते हैं। फिर इसके आगे के लाइंस में प्रुफॉक ये कहते हैं कि वो लोग जब मुझे ऐसे अजीब से नज़रों से घूरते हैं तो मुझे ऐसा लगता है एज इफ़ मैं कोई कीड़ा हूँ जिससे कि दीवार पे पिन करके ऑब्जर्व किया जा रहा है, घूरा जा रहा है, और मैं उनकी नज़रों से बचने के लिए मैं स्ट्रगल करता हूँ या मैं उन्हें अवॉइड करने की कोशिश करता हूँ। तो ऐसे सिचुएशन में या ऐसी हालत में मैं कैसे शुरू करूँ अपने दिल की बात कहना जब मेरे ज़िंदगी का almost most of the days जो है वो ख़त्म हो चुका है और बस थोड़ा सा पार्ट ही जो है वो बचा है। तो ऐसे सिचुएशन में मैं कैसे हिम्मत करूँ और मैं अपने दिल की बात कहूँ। फिर इसके नाइन्थ स्टांजा में पोएट ये लिखते हैं, And I have known the arms already, known them all, arms that are braceleted and white and bare, but in the lamplight, down with light brown hair. Is it perfume from a dress that makes me so digress? Arms that lie along a table or wrap about a shawl, and should I then presume, and how should I begin? तो इन लाइंस में डाउन का मतलब है कवर्ड विथ समथिंग, यानी किसी चीज़ से ढका होना, और डाइग्रेस का मतलब है ध्यान भटकना या फोकस ना कर पाना। तो अब देखिए इस नाइन्थ स्टांजा में प्रूफॉक हमसे ये कहते हैं कि वो ऑलरेडी ये जानते हैं कि वहाँ की औरतें कैसी होती हैं, वो सभी तरह की औरतों को जान चुके हैं जिनके हाथों में ब्रेसलेट होता है, उनके स्किन का कलर काफ़ी पेल या फीका टाइप का होता है और उनके हाथों की जो चमड़ी होती है, जो स्किन होता है, तो उस पर कोई बाल भी नहीं होता है, यानी उनका स्किन बिल्कुल हेयरलेस होता है। बट स्टिल लैम्प की रोशनी में प्रूफॉक को उन लेडीज़ के हाथों पर ब्राउन कलर का जो हेयर का जो एक लेयरिंग होता है तो वो उन्हें उनके हाथों पर दिख जाता है, जिससे कि उनका हाथ कवर्ड होता है। फिर इसके आगे के लाइंस में प्रूफॉक हमसे ये भी कहते हैं कि क्या वो औरतों के कपड़ों में से जो परफ्यूम की स्मेल आ रही है तो क्या उसकी वजह से मेरा ध्यान भटक रहा है? तो प्रूफॉक सडनली फिर वो उन औरतों के हाथों को ऑब्जर्व करने लगते हैं जो कि वो औरतें टेबल पर रखी होती हैं या तो वो अपने शॉल से उसे ढक कर रखती हैं। तो इन चीज़ों में प्रूफॉक का ध्यान जाने लगता है और फिर प्रूफॉक ये सोचते हैं कि आखिर कैसे मैं हिम्मत जुटाऊं और कहाँ से मैं शुरुआत करूं अपने प्यार के इजहार की। और अब फाइनली फिर इसके टेंथ और इलेवेंथ स्टैंजा में प्रूफॉक ये कहते हैं कि मैं क्या यहाँ से शुरुआत करूं, क्या मैं अपने बिलवेड को पहले ये सब बताऊं कि कैसे मैं शाम के समय मैं पतली गलियों से होते हुए मैंने कुछ अकेले आदमियों को देखा जो कि स्लीवलेस शर्ट में वो अपने खिड़कियों के पास या उसके ऊपर थोड़ा सा बेंड होकर या झुककर वो आराम से स्मोक कर रहे थे। तो क्या मुझे यहाँ से शुरुआत करनी चाहिए और मुझे उसे पहले ये सब बताना चाहिए जो कि मैंने रास्ते में आते वक्त ऑब्ज़र्व किया और एक्सपीरियंस किया? और अब लास्टली प्रूफॉक फिर ये सोचते हैं कि मुझे तो कोई ऐसा क्रिएचर होना चाहिए था जिसके हाथों में वो नुकीले पंजे होते हैं ना, जैसा कि क्रैब या केकड़े के हाथों में होता है वो नुकीले पंजे, जिससे कि वो अपने आप को प्रोटेक्ट करते हुए वो समुद्र के नीचे जल्दी जल्दी पानी में आगे बढ़ जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह। तो प्रूफॉक भी यही सोचते हैं कि मुझे भी वैसा कोई क्रैब की तरह ही कोई क्रिएचर होना चाहिए था जो कि एक जगह से दूसरी जगह साइलेंटली अपने आप को प्रोटेक्ट करते हुए वो निकल जाता है। तो चलिए अब आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही, और अब बाकी का जो इस पोएम का रिमेनिंग पोर्शन है तो उसे मैं अगले वीडियो में डिस्कस करूंगा। और जैसे ही उस वीडियो को मैं पोस्ट करूंगा तो उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, या फिर आप बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए तो उससे भी आपको पता चल जाएगा। तो तब तक के लिए गुड बाय।